जितने आस्था चेनल पर कफा सुन रहे हो जितने फेस्बूक और यूटूब पर सुन रहे हो और साउधानी से सुनना तो जिनकिया संपदा की कमी होती है वैवहू की कमी होती है लचमी की कमी होती है प्रतिष्ठा की कमी होती है धन की कमी होती है उसके लिए सोमवार के दिन बहुत सुन्दर बात है अपनी जिन्दगी में इसको जरूर उतार कर रखना कि शंकर के मंदिर में जाकर आप जल चड़ा रहे हैं शंकर के मंदिर में जाकर आप दूद्र चड़ा रहे हैं शंकर के मंदिर में जाकर आप पूजा कर रहे हैं और शंकर जी आपकी नहीं सुन र शिव देने में कमी नहीं रखता कमी अपनी सेवा में हो कई कई लोग कहते हैं हम संकर जी के अराधना करते हैं हम पूजन करते हैं मैं तो इत्ते साल से बिल पत्र चड़ा दी मैं तो इत्ते साल से जल चड़ा रही हूं मैं इतने समय से भगवान के गलती तुमारी है जब दस दिशाओं को भगवान संकर ने बाटा और संकर भगवान ने दस दिशाओं को बाटा तो दस दिशाओं का आधिपत्य बनाया है कि कौन से दिशा में कौन सा देवता इसका आधिपत्य रखेगा कौनसे देवता यहाँ पर निवास करेंगे किसका आदिपत्य इस दिशा में होगा पूरग, पश्शीम, उत्तर, दक्षिन ये चारो दिशा सामने आकर खड़ी हो गई भगवान शंकर के सामने भगवान शिव के सामने खड़ी है चारो दिशा दीरे-दीरे करते इसान वायब ये भी आकर खड़ी हो दसो दिशा शिवरी के सामने थी दसो दिशा सारी की सारी दिशाएं सामने आकर जब खड़ी होई केवल एक दिशा एसी थी दक्षिन जो भगवान शंकर का इस्मन कर रही थी भगवान शंकर के स्वरूप का अनमोदन कर रही केवल दक्षिण दिशा कई लोगों के मन में प्रिष्ण है जीवन से होगा साय और जितने लोग टीवी पर सुन रहे हैं मौबाइल पर सुन रहें कथा को यूटूब फेस्बूक पर आप के भी मन में यह प्रश्ण आया होगा कभी जिंदगी में तो आया होगा कि संकर जी की की जलाधारी उत्तर में क्यों होती है कवी तो जीवन में प्रश्ण आया हूगा आपके भी कि सब संक्रजी के मंदिर मैं संक्रजी की जलाधारी उत्तर की क्यों होती है कि किसलिए हौid माराvic केवल एक दिशा एसी है दक्षिन जो दिशा भगवान संकर का गुनगान कर रही है। सारी दिशां आपस में चर्चा कर रही थी, दक्षिन दिशा शिव की अराधना कर रही है। वहीं पर उत्तर जो दिशा थी वो खड़ी होकर दक्षिन दिशा की और हसने लगे। अकेली बेटकर माला जपे नाम जपे या हैंडसेक मुबाइल चलाए या फोन पर लगी रहे या बात करे तो जितनी जो सहलियां होंगी ना ठिटोली तो करेंगी ना दक्षिन दिशा को देखकर उत्तर दिशा ठिटोनिया करने लगी हसने लगी भगवान शिव की अराधना मे अर्क्षिण लगी हुई थी पूरव और पत्ष्चिम ये दो दिशा एसी थी जिनको भूंतवी मान था इन्हों है इस्नोंने तो पहली सोच हुद लिया था कि सर्व देव हमारे आधीन पूरव और पस्षिम के आधिन सर्व देव तो जब्सक्र आधीन्या मेरे आधीन हम हम क्यों जपें हम क्यों इस्मर्ण करें पूरवर पश्यम बेठे रहें एक सिंपल भाव में बेठे भी रहोना मध सुमध्धितोली करो तो भी चल जा पर उत्तर ठीटोली करें और उत्तर दिशा ने जैसे इंट ठीटोली करी शब्दों के बान कहना दक्षिन को चालू करें इतने में भगवान शंकर जो मद्ध्य थे सामने जिस शिव की अराधना दक्षिन दिशा कर रही थी जिसके स्वामी है यमराज जब उक करी दक्षिन दिशा ने एक बार हाज जोड़कर कहा उत्तर है शांत रहिए अगर मैं शिव अराधना कर रही हूं तो क्या दिक्कत है उत्तर ने फिर कोई सब्द कहा इतने में जिस संकर की अराधना दक्षिन दिशा कर रही थी शिव को क्रोध आ गया और किसी की तपसाधना में भजन में कीर्तन में अगर आप अर्चन उत्पन करते हो तो जब तब कर रहा है उसको कष्ट नहीं होगा जिसका भजन कर रहा जा रहा है जिसका नाम जपा जा रहा है तश्ट उसको होगा दक्षिन ने तो केवल एक बार मना कर दिया कि मत बोल मत कर पर उत्तर नहीं मानी तब दक्षिन उसी समय पर मोन हो गई आराधन में डूब गई शंकर भगवान जैसे ही एक लिंग रूप में प्रगठ हुए भगवान का तेज पुंजितना प्रबल था कि सामने उत्तर दिशा घातित होने लगी जलने लगी कि छमा मांगी उसने दक्षिन दिशा से क्रपा करो तब दक्षिन ने जल का पात्र लेकर शंकर के शिवलिंग पर चड़ाया वो जल उत्तर की और गया तब उत्तरा की ज्वलनता समाप्त हुआ अधा मता दक्षिन दिशा ने बर मांग लिया शंकर जी से भोले ना आप ने मेरी आज कामना पूर्ण करी मेरी सक्षी को बचा दिया क्रपा करिए शंकर भगवान ने कहा सुनो दक्षिन दिशा तुमारा पती यमराज तुमारे साथ मेरे ताहे तुम दक्षिन दिशा की मालकिन हो और यमराज है उत्तर यह तीम दिशा में जो शंकर की अराध न करेगा शंकर तभी उसकी कामना पून नहीं करेगा जो दक्षिन दिशा में बेट कर शिव का जलाधारी उत्तर की हो और दक्षिन दिशा में बेटकर यदि एक लोट पानी भी चड़ा देगा संकर उसकी कामना पून करदेगा अब दिकतियां अड़ीपड़ी एक है कि शंकर के मंदिर में भी पंडी जी पूजन कराने बेट तो पूरब का मूँ करो पर दक्षिन में नी करने दक्षिन में बेटने नहीं करता पर दक्षिन की और बेटकर एक लोटा पानी भी चड़ाया है शंकर सिखार कर लेता है शंकर उसको पा लेता है अब दिक्कत यह है कि कई लोग करते हम तो पूजन करते भगवान नी सुनता तो दिसा देख ले पहले कौनसी बेटी थी इत्ते दिनों से किस दिसा में मूँ रखकर पानी चड़ाया वो बता हमको पहले संकर जी ने नहीं सुना तो क्यों नहीं सुना तो क्यों नहीं सुना कारण क्या है वो तो जानों पहले कि क्या कारण है पानी चड़ा रहे हो मंदिर में बहुत भीड़े इधर खड़ी हो गई उदर खड़ी हो गई इधर खड़े हो गई इधर खड़े हो गई तो जो शास्त्र में दिशार कही गई है सास्त्र में किया गया है कि उत्तर की और भगवान का अगर जल जा रहा है तो दक्षिन की और बेट कर एक लोटा पानी भी चड़ाए है शंकर उसे स्विकार कर लिया कि भगवान उसको स्विकार कर लिया महाराजे पिष्थ अराधना करी दक्षिणे फिर अराधना करी एक वर्थों मांगी लिया है और ये वर्थ सबके लिए मांगा है कोई अकेले के लिए नहीं मांगा द qham débpri तो तो दक्षन फिर तप कर रही है, दक्षन दिशा फिर आराधना ने प्रारम कर लिए, भगवान शिव का नुमोधन इस्वरन किया, बगवान रस्तत्व को ग्रण करने का बाव प्रगति रहा है, जो दक्षन ने तप किया, आज गोरी शंकर कातव है, माता पार्वती और शिर्ता थे फिर मांगा बाबा प्रसंद्व कर लिए हे दक्षिण तुमने फिर तक कर लिया फिर साधना कर ली प्रभू एक वरोड चाहिए बोलो क्या वर्दि क्या वर्दिया दक्षिण कहती है जिस समय पर सम्षान में आप निवास करते हैं जिस मुर्दे को लोग लेकर आएंगे उसका चरण दक्षिण दिशा की और होगा सम्षान में प्रवेश करने से पहले वो मुर्दा भले मर चुका होगा पर महराज उसकी कपाल किरिया के पहले प्राण जाते नहीं जब तक मुर्दे के कपाल किरिया नहीं हो तब तक उसके प्राण लेकर उपर नहीं जाता तो निवेदन है सम्षान में प्रवेश के पांच कदम पहले से जो भी मुर्दे को लेकर सम्षान में आये जितने लोग सम्षान में प्रवेश करें मुर्दे के साथ में उन सभी को काशी की परिक्रमा का फल मिल जाए देखिए महाराज यह दुनिया में कोई नहीं मंग सकता जो दक्षिण दिशा मंग रही है भोतो ना भविष्यते जो दक्षिण दिशा भदवान से मंग रही है वह कोई नहीं मंग सकता जो फल दीजिए जितने लोग मुर्दे को लेकर दक्षिण दिशा की और अगर मुर्दे के चरण है मालों कोई भूल से सिर कर लिया तो उसको यह पुर्णे नहीं मिल सकता पर म मुर्दे के पाउं अगर दक्षिण दिशा की और हैं कंदे पर जितने लोग लेकर आ रहे हैं जितने लोग साथ चल रहा है उसका पुन्य शम्शान की देहली पर पाउं रखने से पांच कदम से लेकर सम्शान प्रवेश तक काशी की परिक्रमा कफल उनके भाग्य में वही हो सुख हो यहां तो काशी काशी पाज वर कहने पर कुण्यता है दक्षिण दिशा में दुनिया का सुख आपको लाकर दे दिया दुनिया का सुख लाकर दिया है दुनिया का अनंद लाकर लोग पहुच जाते हो और माहजाकर कर देते हो कि आमारे जीमन में संकट है इ इसको मिटा दीजिए। श्यों महापुराण की कथा करती है। हमें किसी आडंबर की और अंद विश्वास की और हमें नहीं जांगा। ऐसा संसार में कोई नीजनमा जिसके जीवन में दुख नहीं आया। मट्टी का जो घड़ा बनकर रखा हुआ है वो मट्टी का घड़ा अगनी में तपता है तबी तो उसमें पानी रुखता है। अगर मठी के घड़े को अगनी में नहीं तपाएंगे, तो उसमें पानी नहीं भर सकते हैं, वो घड़े में पानी डालो, अगर गड़ा तूट जाएगा। घड़े में अगर पानी भरना है मट्टी के घड़े में अगर जल भरना है तो घड़े को तपना पड़ेगा घड़ा तपेगा तब उसमें पानी भराएगा और अगर वो घड़ा तपा नहीं है ऐसा ही कैसे ही रखा हुआ है बस मट्टी का तुमने घड़ा भना लिया उसको वागनी में नहीं तपाया तो उसमें पानी की बून पड़ेगी पानी पड़ेगा और वो गलकर नीचे गिर जाए तो घड़ा तपता है तब उसमें पानी ठेरता है दुख जब जिन्दगी में आता है तो यह हमको तपाता है